हे फ्रेंड्स, देखिए अगर हमें मार्केट से पैसा कमाना है तो हमें Penny stocks में इन्वेस्ट करना ही होता है, क्योंकि जो अच्छा रिटर्न है वो Penny stocks से ही मिलता है। तो कम से कम पाँच से दस परसेंट जो हमारा इन्वेस्टमेंट है वो Penny share में होना चाहिए, क्योंकि जब ये चलते हैं तो इतने अच्छे चलते हैं कि बहुत अच्छे रिटर्न ये देते हैं। लेकिन देखिए इनको एकदम से ही कोई मालामाल तो हो नहीं जाता मार्केट में, तो इनको जो है होल्ड करके चलना होता है पाँच से दस साल। तो जब भी आप किसी Penny share को लें तो पाँच से दस साल के लिए लें, लेकिन उसके थोड़ा फंडामेंटल्स और जो हमारा उसका बिजनेस मॉडल है उसको ठीक से समझना ज़रूरी है, तभी Penny share में जो है इन्वेस्ट किया जा सकता है। तो आज कुछ ऐसे ही share देखेंगे जिनका जो बिजनेस मॉडल है काफ़ी शानदार दिखता है और इन फ्यूचर इनकी ग्रोथ अच्छी हो सकती है। तो दो से तीन share हम इसमें इस वीडियो में देखने वाले हैं, ऐसे देखेंगे कौन-कौन से share हैं। लेकिन उससे पहले देखिए, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और देखिए, हो सकता है कि इनमें से कोई Penny share आपके पोर्टफोलियो में भी हो, तो बताइएगा कि आपके पोर्टफोलियो में कौन-कौन से Penny share हैं अभी। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। देखिए इस लिस्ट में जो हमारा पहला share है वो है ट्राइडेंट, सभी का फेवरेट। और देखिए ट्राइडेंट अभी तैंतीस रुपये साठ पैसे पर ट्रेड कर रहा है, दो परसेंट की तेज़ी इसने दिखाई हुई है। पिछले कुछ समय से कंसोलिडेशन में है और काफ़ी लॉस भी खैर इसने इन्वेस्टर्स को दिया है। एक बार पचास के आसपास ये पहुंच गया था, लेकिन अब फिर से जो है ये तेज़ी दिखाने वाला है। मैंने आपको इसमें पहले भी वीडियो बना के दी थी, उस दिन जिस दिन इसका रिजल्ट आया था उसी दिन ये आठ परसेंट से ज़्यादा भागा था, लेकिन जिसने उसमें लिया होगा फ़ायदे में रहा होगा। लेकिन अब भी देखिए इसमें अगर कोई लेना चाहता है, बाइंग करना चाहता है तो अच्छा समय है, ठीक ठाक है। सत्रह हज़ार करोड़ की कंपनी है, तैंतीस का करंट प्राइस। और देखिए पी काफ़ी सही है, चौंतीस के पी पर मिल रहा है, सात की बुक वैल्यू, एक परसेंट का डिविडेंड भी है। आर ओ ई देखिए तेईस परसेंट और आर ओ सी भी तेईस पॉइंट चार परसेंट का है, काफ़ी अच्छा है। टेक्सटाइल से जुड़ी हुई ये हमारी कंपनी है और देखिए सेल्स जो है अच्छी खासी सेल्स कर रही है, सोलह सौ इकतालीस लाख की इसने सेल्स की है अभी, जो पिछला क्वार्टर हुआ है दिसंबर का। और इसमें जो है इसका प्रॉफिट रहा है देखिए एक सौ चौवालीस, तो बहुत शानदार प्रॉफिट कंपनी कर रही है, बहुत अच्छी सेल्स ग्रोथ कंपनी दिखा रही है। बात करें कंपनी के रिजर्व की और कर्जे की, तो रिजर्व भी हैं कंपनी के पास लगभग तैंतीस सौ एक करोड़ के और कर्जा है देखिए ग्यारह सौ अस्सी करोड़ का, तो कर्जा कम है रिजर्व के सामने, अच्छी बात है ये। एक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी ये दिखती है और जो भी इन्वेस्टर्स हैं देखिए ज़्यादातर इसमें इन्वेस्ट ज़रूर होंगे, ज़रूर सबने इन्वेस्टमेंट इसमें किया होगा बहुत ज़्यादा लोगों ने। और लगभग देखिए तिहत्तर परसेंट की इसमें प्रमोटर होल्डिंग है, ढाई परसेंट के लगभग एफ आई आई है और डी I I भी थोड़ी थोड़ी सी एंट्री इसमें ले रहे हैं, बाकी बचा तेईस परसेंट ये है अपना पब्लिक के पास, तो पब्लिक के पास बहुत ज़्यादा इसमें माल नहीं है। बात करते हैं अब अपनी अगली कंपनी की। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा भारत पे के 12% क्लब के बारे में। और यहाँ देखिए, क्योंकि हम सब इन्वेस्टर हैं और हमें चाहिए अच्छा रिटर्न, तो यहाँ पर जो है अगर आप इन्वेस्ट करते हैं मिनिमम 1000 से आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो यहाँ आपको 12% तक ब्याज मिलता है सालाना। और देखिए कहीं भी आप किसी बैंक में अगर आप जमा करते हैं तो वहाँ आपको मिलता है 3 से 4% तक। बाई चांस आप उसमें एफडी कर देते हैं तो हद से हद 6 से 7% या 8% तक मिल जाता है, लेकिन यहाँ आपको 12% का मिलेगा रिटर्न, बहुत शानदार रिटर्न यहाँ मिलता है। साथ ही साथ अगर आप यहाँ से लोन भी लेना चाहते हैं तो लोन भी यहाँ से आपको मिल जाता है ईजीली 12% पर ही, जबकि आपको कहीं और से आप अगर लेते हैं तो फिर आपको मिलेगा कम से कम 15 से 16% पर, कम से कम मिलता है इतने पर। और पर्सनल लोन अगर आप लें तो बहुत महंगा पड़ता है, वो तो कई बार 17-18% तक भी पड़ता है, लेकिन यहाँ से सिर्फ 12% ही पड़ेगा। तो आप अगर इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से इसको ज्वाइन कर सकते हैं और अच्छा लाभ फ्यूचर में आप कमा सकते हैं। तो दोस्तों अब चलते हैं अपनी वीडियो पर। और देखिए ये कोई पेड प्रमोशन मैं इसका नहीं कर रहा हूँ, ये सिर्फ मेरे को चीज़ अच्छी लगी तो मैं आपको बता रहा हूँ। चलिए आप चल देते हैं अपनी वीडियो पर आगे, अगला share देख लेते हैं अपना। देखिए हमारा जो अगला stock है वो है आईआरएफसी या Indian railway finance corporation limited. बहुत ही अच्छी फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी है। 32 का करंट प्राइस चल रहा है और ट्राइडेंट में भी और इसमें भी मैं पर्सनली भी इन्वेस्टमेंट मैंने की हुई है, तो इन्वेस्टेड हूँ मैं इसमें। और ये जो है रेलवे को फाइनेंस प्रोवाइड कराती है। 41,950 करोड़ की कंपनी, छोटी सी बुक वैल्यू से देखिए नीचे ट्रेड कर रही है, सबसे बड़ी बात है। और तो और पी देखिए इसका कितना सस्ता है, डिविडेंड भी अच्छा देती है लगभग 4.5% का। आरओसी और आरओई अच्छा है, आरओई बना रखा है इसने लगभग 16%, तो काफ़ी शानदार है। ये एक पीएसयू है, तो भारत सरकार की कंपनी है। और देखिए अपनी बुक वैल्यू से नीचे ट्रेड कर रहा है, डिविडेंड भी अच्छा देती है। पिछले अगर 5 साल का सीएजीआर देखें इसका प्रॉफिट ग्रोथ का, तो 45% का रहा है, बहुत अच्छा है। हेल्थी डिविडेंड पे आउट कंपनी ने बनाया हुआ है। ठीक है, देखिए पेयर कंपेरिजन कुछ देखते हैं तो यहाँ आप देखेंगे मार्केट लीडर है, सबसे ऊपर कंपनी का खुद का नाम आता है आईआरएफसी, फिर है पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन, फिर है आरईसी। तो सबसे बड़ी कंपनी है अपने सेगमेंट में और मार्केट लीडर है और 95% तक मोनोपोली है इसका। सबसे बड़ी बात यह है इसमें। कंपनी की अगर सेल्स देखें तो हमेशा बढ़ती हुई आई है, जहां कहीं होते थी 3600 करोड़ की, वहां हो गई है 5800 करोड़ की। नो डाउट एक क्वार्टर थोड़ा सा ऊपर भी गया था इससे, लेकिन अब फिर से देखिए बढ़ रही है। और अगर हम इसका प्रॉफिट देखें तो कंपनी प्रॉफिट में है, जहां कहीं 600 करोड़ के प्रॉफिट थे वहां हो गए हैं अब 1700 करोड़ के, तो 3 गुना प्रॉफिट बढ़ गए हैं। बहुत शानदार प्रॉफिट भी दिखा रही है कंपनी।
बात करें रिजर्व और कर्ज की तो तीस हज़ार करोड़ के रिजर्व हैं, लेकिन देखिए कर्जा बहुत है, तीन लाख छियासी हज़ार करोड़ का। पर इसमें सोचने वाली बात यह है कि एक तो ये फाइनेंस कंपनी है और फाइनेंस कंपनियों में कर्ज हमेशा होता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती है। ऊपर से ये पीएसयू है तो भारत सरकार की कंपनी है, तो ऐसे इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। साथ ही साथ देखिए इसका हम प्रमोटर होल्डिंग देखें छियासी परसेंट की है, एफ I I एक परसेंट, डी I I तीन परसेंट और पब्लिक के पास सिर्फ साढ़े नौ परसेंट। और देखिए क्योंकि जो हमारा सेबी का रूल है उसके हिसाब से ये जो है छियासी, इसको ये पिछहत्तर पर लाएंगे, लेकिन इन्होंने बोला है कि अगले तीन सालों में, तो अगले तीन सालों में इसको ये लाना पड़ेगा इनको छियासी से पिछहत्तर, तो ग्यारह परसेंट स्टेक अपना सेल करना पड़ेगा। हो सकता है फ्यूचर में थोड़ा सस्ता भी मिल जाए, लेकिन ज़रूरी नहीं है कुछ। तो अभी जो है इन्वेस्ट का अच्छा टाइम है, बुक वैल्यू से नीचे ट्रेड कर रहा है। अब देख लेते हैं अपनी एक और कंपनी, लास्ट कंपनी, इसका नाम है देखिए stock का हमारा रीजेंसी फिनकॉर्प लिमिटेड। आज भी लगभग पाँच परसेंट का अपर सर्किट है, नौ रुपये दस पैसे पर ट्रेड कर रहा है। लेकिन अभी जो है थोड़ा सा इसको रुक कर फिर इसमें इन्वेस्ट किया जा सकता है। अगर सात आठ रुपये के आसपास मिले तो बहुत अच्छा एक लेवल होगा वो ख़रीदारी के लिए। लेकिन देखिए पहले ही मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप लेंगे तो पहली बात तो अपने रिस्क पर अपनी स्टडी ज़रूर कर लें। दूसरी बात ये कि कम से कम भी नहीं तो दस साल के लिए इसको होल्ड कीजिए। ये नौ रुपये का share जो मेरी स्टडी कहती है नौ सौ रुपये भी आपको जाता हुआ दिखाई दे सकता है, लेकिन टाइम इसमें देना पड़ेगा दस साल का लगभग। नौ लाख सॉरी नौ करोड़ बहत्तर लाख की कंपनी है, बहुत छोटी सी और रिस्की बहुत है ये, इतना मैं आपको बता दूं। सत्रह की बुक वैल्यू है और जो आर ओ ई और आर ओ सी है लगभग पाँच परसेंट के आसपास, फेस वैल्यू है दस की, तो काफ़ी अच्छा है। और चार्ट आप देखें तो ऊपर ही जा रहा है। ये देखिए यहाँ आप देखेंगे जो चीज़ इसमें पसंद आती है मुझे, एक तो डेप्ट फ्री है इतनी छोटी कंपनी होने के बावजूद, और बुक वैल्यू से आधे पे तो ट्रेड कर ही रही है। साथ ही साथ कंपनी प्रॉफिट करती है लेकिन डिविडेंड नहीं देती है, तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं इसमें। प्रमोटर होल्डिंग ये थोड़ी सी नेगेटिव चीज़ है इसमें, प्रमोटर होल्डिंग कम है। देखिए अगर हम सेल्स वगैरह देखें इसकी, तो जहाँ कहीं सेल्स देखिए जीरो थी, फिर आठ लाख की हुई, वहाँ हो गई है अब ग्यारह करोड़ की, सिर्फ 2015 से लेकर अब तक। तो आठ लाख से ग्यारह करोड़ की सेल्स पहुँच गई है, बहुत तकड़ी इसने एक ग्रोथ इसमें दिखाई है। साथ ही साथ अगर हम देखिए प्रॉफिट की बात करें तो जहाँ एक लाख का प्रॉफिट था वहाँ छियानवे लाख का प्रॉफिट हो गया है, बहुत बड़ा प्रॉफिट कंपनी कर रही है। और देखिए सी ए जी आर वगैरह सब देखो, यहाँ पर आप इसका रिकॉर्ड देखिए कि पाँच साल से सेल्स ग्रोथ रही है सड़सठ परसेंट से, बहुत शानदार बढ़ी है। और इसकी प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो देखिए बीस परसेंट से बढ़ी, लेकिन इस साल हंड्रेड परसेंट। सी ए जी आर देखें तो पिछले पाँच सालों में तो ज़्यादा नहीं, लेकिन तीन सालों में सत्रह से, और इस साल अट्ठावन परसेंट से बढ़ा है। तो काफ़ी अच्छी ग्रोथ अब कंपनी हमें दिखाने लगी है धीरे धीरे।
बात करें रिजर्व की और कर्ज की, तो जहाँ कहीं माइनस में रिजर्व होते थे वहाँ सात करोड़ सत्तानवे लाख के रिजर्व हो गए हैं। और कर्जा देखिए जहाँ उन्नीस करोड़ का सत्ताईस करोड़ तक पहुँच गया था, छिहत्तर तक भी पहुँचा। देखो इस बार इसने सारा ख़त्म कर दिया है, कर्जा जीरो हो गया है। तो ये चीज़ बहुत फेवर में जाती है कंपनी के। और जो हमारा इसका अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न हम देखें तो यहाँ देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी धीरे धीरे जो है ये प्रमोटर्स इनके स्टेक बढ़ाते जा रहे हैं। जहाँ कहीं दस ग्यारह परसेंट हुआ करते थे वहाँ पच्चीस परसेंट हो गए हैं। पब्लिक होती थी एट्टी नाइन परसेंट और अब हो गई है पचहत्तर परसेंट। तो प्रमोटर्स होल्डिंग उठा रहे हैं धीरे धीरे, पब्लिक के पास कम होता जा रहा है माल। अच्छी ग्रोथ कंपनी दिखा रही है, अच्छी प्रॉफिट कंपनी कर रही है। तो फ्यूचर में बहुत शानदार, बहुत अच्छे multibagger रिटर्न ये share हमें दे सकता है। लेकिन फिर से एक बार रिपीट करना चाहूँगा, इन्वेस्ट करने से पहले अपनी स्टडी ज़रूर कर लें और कम से कम आठ से दस साल इस share को अगर देंगे आप तभी पैसा बनेगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।